नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। मैं हूं आपके साथ भारती सिंह। बर्फबारी की वजह से कश्मीर घाटी बर्फ की सफेद चादर से ढक गई है। यहां लगातार कई दिनों से बर्फ पड़ रही है। जम्मू-कश्मीर के srinagar और gulmarg समेत कई शहरों में रास्तों और घरों पर कई इंच तक बर्फ जम गई है। कई रास्ते बंद हो गए हैं, जिससे लोगों की मुश्किलें बढ़ गई हैं। मौसम विभाग के मुताबिक कश्मीर घाटी में अगले दो दिन तक बर्फबारी जारी रहने की संभावना है। srinagar, बारामूला, अनंतनाग, कुलगाम, शोपियान, पुलवामा आदि जिलों में बिजली व सड़क संपर्क बुरी तरह प्रभावित है। दूसरी ओर घाटी पहुंचने वाले पर्यटकों में गजब का उत्साह देखने को मिल रहा है। ये बर्फबारी इस जन्नत की गर्मियों की राजधानी यानी srinagar तक पहुंच गई है। यहाँ डल झील जम गई है, पेड़ पौधे जम गए हैं, गाड़ी और घर सब कुछ जम गया है। ऐसा लगता है कि जैसे सब कुछ बर्फ से ही बना है। जहां तक नजर जाती है सिर्फ बर्फ ही बर्फ नजर आती है। यह आलम बर्फबारी से सराबोर हुई जन्नत के हर इलाके का है। घाटी पहुंचने वाले पर्यटकों में गजब का उत्साह देखने को मिल रहा है। पर्यटक दूसरे राज्यों से वादियों में बर्फबारी का लुत्फ उठाने पहुंच रहे हैं। मौसम विभाग अनुसार अगले 48 घंटे तक घाटी में बर्फबारी का सिलसिला जारी रहने की आशंका है। उधर srinagar में हुई इस सीजन की सबसे भीषण बर्फबारी के बाद प्रशासन ने मुख्य सड़कों से बर्फ हटाने का काम शुरू कर दिया है। srinagar नगर निगम के एक अधिकारी ने बताया कि 3000 कर्मचारियों को बर्फ हटाने के लिए लगाया गया है। जहां मशीनरी नहीं जा सकती वहां श्रमिकों को बर्फ हटाने के लिए काम पर लगाया गया है। srinagar शहर के कई इलाकों में प्रभावित बिजली सप्लाई को बहाल करने के लिए टीम तैनात कर दी गई है। पूरी सप्लाई को बहाल करने का कार्य किया जा रहा है। केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख के बर्फबारी से प्रभावित कारगिल शहर में आवश्यक वस्तुएं लेकर जाने वाले कार्गो विमान ए एन थर्टी टू की होने वाली उड़ान मौसम खराब होने के कारण रद्द कर दी गई है। आपदा प्रबंधन प्राधिकरण ने जम्मू-कश्मीर के ऊंचे पर्वतीय इलाकों में एवलांच की चेतावनी जारी की है। मध्य स्तर की एवलांच की चेतावनी पुंछ, रजौरी, रामबन, जवाहर टनल, डोडा, किश्तवाड़, अनंतनाग, कुलगाम, कुपवाड़ा और तंगधार के ऊंचे पर्वतीय इलाकों के लिए जारी की गई है। हल्के स्तर की एवलांच की चेतावनी gulmarg, गुरेज, कंजलवाना और sonmarg के लिए जारी हुई है। एवलांच की आशंका वाले क्षेत्रों में रहने वाले लोगों को सलाह दी गई है कि वह घरों के अंदर ही रहे। फिलहाल इस खास रिपोर्ट में इतना ही। जुड़े रहिए News World India के साथ। नमस्कार।